नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने wifi को जो है कनेक्ट कर लेते हैं अपने राउटर से और आपका जो कनेक्ट हो जाता है बट आपको दिखाता है no internet, यहाँ पर जो है आप अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से भी अगर कनेक्ट कर लेते हैं तो भी आपको यहाँ पर no internet दिखाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं गाइज, यहाँ पर जो मेरा wifi है हॉटस्पॉट या अपने राउटर से Connected तो है बट यहाँ पर no internet दिखा रहा है। तो ऐसे में आपको भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस यहाँ पर मैं आपको तीन यहाँ पर तरीके बताने वाला हूँ जिनसे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइज। सबसे पहले आप देख लीजिए ये Connected है मेरा जो मोबाइल है, मेरा wifi जो है हॉटस्पॉट से, तो आपका जो है राउटर हो तो कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सेम प्रोसीजर करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं ये Connected है तो आपको एरो के निशान पर क्लिक करना है, नीचे आना है और फॉरगेट नेटवर्क पर क्लिक कर देना है गाइज। इतना करने के बाद देख सकते हैं वो यहाँ से चला गया। फिर से जो है इसको कनेक्ट करते हैं हम, यहाँ पर पासवर्ड डाल लेता हूँ मैं। आपको सबसे पहला काम यही करना होगा गाइज, मैं दिखाता हूँ, पासवर्ड डाल देता हूँ, चार पाँच छः सात आठ नौ। एक बार देख लेते हैं password, one two three four five six seven eight zero nine. तो यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्ट कर लेता हूँ। फॉरगेट करके आपको करना होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम है, no internet दिखा रहा है, बट अगर आपका चल जाता है तो ठीक है। अगर यहाँ पर फिर भी आपको no internet दिखा रहा है तो आपको यहाँ पर करना क्या है वो दूसरी में आपको यहाँ पर देख सकते हैं चल गया मेरा इंटरनेट चल गया गाइज, ठीक है। और यहाँ पर मेनली कुछ प्रॉब्लम होती है कि पीछे से अगर नेट नहीं आ रहा है, ठीक है, आपके सर्वर में ही प्रॉब्लम है, आपके राउटर में यहाँ पर जो है कंपनी वाले नेट नहीं दे रहे हैं तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। बट अगर कोई सेटिंग है तो यहाँ पर आपको और क्या करना होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मेरा इंटरनेट चल चुका है, मैंने फॉरगेट करके फिर से कनेक्ट किया। तो ऐसे में आपको करना क्या है दूसरा मैं आपको बता देता हूँ तरीका, आपका नहीं चले तो आपको यहाँ पर डायलर पैड में जाना है, star hash star hash four six three six hash star hash, और यहाँ पर एक बार आपको फिर से लिखना होगा स्टार। एक बार कोड देख लीजिए पूरा, star hash star hash four six three six hash star hash. यहाँ पर स्टार दबाता हूँ फिर से मैं, जैसे मैं स्टार दबाता हूँ ये सेटिंग निकल कर आती है wifi की। यहाँ पर phone information one, phone information two और यहाँ पर wifi इन्फॉर्मेशन। हमें wifi से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद wifi की तीन सेटिंग्स यहाँ पर निकल कर आएंगी। सबसे नीचे वाली जो स्टेटस है wifi स्टेटस, इस पर क्लिक करते हैं। हमें स्टेटस यहाँ पर पता चल जाएगा कि हमारा wifi जो है अनेबल्ड है यहाँ पर और किस नेटवर्क से Connected है, सब कुछ दिखा रहा है। सुप्लिकेट स्टेटस यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीटेड। और यहाँ पर आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। रिफ्रेश का ऑप्शन ऊपर दिख रहा है आपको, रिफ्रेश स्टेटस, आपको यहाँ चार से पाँच बार क्लिक करना होगा, आप इसका रिफ्रेश कर लेना होगा, आपको सारा जो भी डिटेल होगी आपका दिखा देगा, ठीक है। आपको ये करने के बाद जो है बैक आ जाना गाइस। अब देखना आपका इंटरनेट चल रहा है नहीं चल रहा है। अगर नहीं चल रहा है गाइस तो फाइनली एक और काम कर लीजिए, यहाँ से सेटिंग पर आ जाइए। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा R E S E T reset. आपको यहाँ पर रीसेट टाइप करना है अपने सर्च बार में सेटिंग के, और यहाँ पर ये देख सकते हैं आप पहली सेटिंग निकल कर आई है बैकअप एंड रीसेट, और उसके नीचे है रीसेट wifi. यहाँ पर क्लिक कर लेना आपको रीसेट wifi पर, और यहाँ पर जो सेटिंग्स हैं तीन हैं, यहाँ पर wifi, मोबाइल डाटा और ब्लूटूथ। आपको जो मोबाइल की अगर सेटिंग होगी उसमें कोई प्रॉब्लम होगी wifi की, जैसा पहले से मोबाइल आता है हमारा न्यू, तो अगर आप छेड़खानी हो जाती है, कोई गलती से छेड़छाड़ कर देता है या आपसे गलती से कोई छेड़खानी हो जाती है सेटिंग्स में, तो उसको ठीक करने के लिए तो हम यहाँ पर करेंगे क्या, wifi, ब्लूटूथ और मोबाइल डाटा सब कुछ आया हुआ है, रीसेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे गाइस। जैसे ही हम ओके करेंगे तो हमारी जो सेटिंग्स हैं वो रीसेट हो जाएंगी, न्यू जैसा हमारी जो सेटिंग्स हैं, जैसा हमारा न्यू मोबाइल आता है वैसी ही हो जाएंगी। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, अगर सेटिंग में प्रॉब्लम होगी तो आपको यहाँ पर जो है सॉल्व हो जाएगी आपकी प्रॉब्लम और इंटरनेट आप यूज़ कर पाएंगे। ये तीन जो मैंने आपको ट्रिक बताई है इन्हीं को यूज़ करना होगा आपको और आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी गाइज। होप आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care, love you all.